Hello friends, welcome to EduCraze. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉर्थन कोलफील्ड्स लिमिटेड की जो रिक्रूटमेंट की नोटिस जारी की गई है, इसके बारे में हम बात करेंगे। बेसिकली यहाँ पर दो नोटिस जारी की गई हैं। एक जो नोटिस है ये टेक्नीशियन और सुपरवाइजरी की पोस्ट के लिए जारी की गई है और दूसरी जो नोटिस है वो अप्रेंटिस की पोजीशन के लिए है। और यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो है वो बहुत ज़्यादा है, 2000 से भी ज़्यादा वैकेंसी है आपके, तो इसलिए लगने के चांसेस इसमें ज़्यादा हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होगा वो आठवीं, दसवीं, आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री, इन सभी क्वालिफिकेशन के लिए रिक्रूटमेंट किया जाने वाला है। एज लिमिट की अगर बात करें तो अप्रेंटिस के लिए एज लिमिट होगी थर्टी इयर्स और इसके बाद टेक्नीशियन और सुपरवाइज़र के लिए ट्वेंटी फाइव इयर्स की एज लिमिट होने वाली है। और इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि आपका एग्ज़ाम का क्राइटेरिया, वैकेंसी, सैलरी वगैरह का जो स्ट्रक्चर है, इन सभी के बारे में डिटेल में हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो ताकि आपको हर एक गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, ये है पहली नोटिस एनसीएल की, नॉर्थन कोलफील्ड्स लिमिटेड की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं एनसीएल इनवाइट्स ऑनलाइन एप्लीकेशन। और ये जो एप्लीकेशन है, आपका जो जॉब लोकेशन होने वाला है वो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के साइड में होने वाला है। हम थोड़ा फास्ट में इस वीडियो को देखेंगे क्योंकि वीडियो लंबा होने वाला है, इसलिए हम इसे शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। और पोजीशंस और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो पर्टिकुलर पोजीशन के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया होने वाला है वो आगे यहाँ पर मेंशन है। जैसे कि असिस्टेंट फोरमैन है, इसके लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर मेंशन है, मैट्रिकुलेट और equivalent examination passed from any recognised board of examination और एंड डिप्लोमा और रिलेवेंट एंड हायर क्वालिफिकेशन। इस तरह से पर्टिकुलर पोस्ट के सामने आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया मेंशन है। और ये जो नोटिस है ये सुपरवाइजरी की पोस्ट और टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए ये नोटिस है। नीचे देखेंगे यहाँ पर कुछ नोट दी गई है, जैसा कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट आपकी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त होने वाली है और इसके बाद आपका अप्लाई नहीं कर सकते ऑनलाइन। और यहाँ पर अगर देखें तो सुपरवाइजरी पोजीशन के लिए कुछ कहा गया है, the prescribed essential qualification for supervisory position are minimum, hence candidates possessing higher and relevant may also apply. तो यहाँ पर बताया गया है कि सुपरवाइजरी की पोजीशन के लिए आपका क्वालिफिकेशन अगर जितना रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा भी रहा तो चलेगा, लेकिन टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए जितना क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया गया है उतना ही चाहिए, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर देखोगे तो पार्ट टाइम या फिर डिस्टेंस लर्निंग का जो कोर्सेज होते हैं, वैसे अगर कोई कैंडिडेट हैं तो वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। फिर अगले अगले है पोजीशंस एंड वैकेंसीज। यहाँ पर पोजीशन और वैकेंसीज का टेबल दिया गया है। Unreserved category, E W S, S C, S T, O B C, इन सभी कैटेगरीज के लिए आपकी जो वैकेंसी है वो यहाँ पर मेंशनड है। तो आपका क्वालिफिकेशन जिस किसी भी पोजीशन में बैठता है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो।
अब नीचे देखेंगे हम, यहाँ पर एब्रीवेशन दिए गए हैं, ठीक है, जैसा कि एस सी एस टी इसकी जो एब्रीवेशन होते हैं वो यहाँ पर मेंशन है। नोट बी, यहाँ पर कुछ नोट दी गई है। Total number of vacancies reserved are provisional and may vary, मतलब यहाँ पर दिया गया है कि आपकी जो वैकेंसी दिए गए हैं ऊपर वो बदल सकते हैं, वैकेंसी का जो नंबर है उसमें कम या ज़्यादा हो <clears throat> कम या ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। इसके बाद नीचे कुछ रिजर्वेशन के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। और जो पीडब्ल्यूडी की कैंडिडेट्स हैं उनका रिजर्वेशन का जो suitable bench mark disability category जो है पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कौन सी कैटेगरी अप्लाई हो सकती है वो यहाँ पर मेंशन है, तो ये आप डिटेल में देख सकते हो। जिस किसी को भी इसको अप्लाई करना है वो उनके लिए मैं इस जो पीडीएफ है इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप वहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके डिटेल में पीडीएफ को पढ़ने के बाद ही अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और ये जो वीडियो है ये एक सिर्फ नोटिफिकेशन वीडियो है। अगर आपको चाहिए कि जो हाउ टू फिल फॉर्म वाला वीडियो तो उसके लिए अलग से हम वीडियो बनाएंगे, ये सिर्फ एक नोटिफिकेशन वाला वीडियो है, ठीक है। फिर अगला है clarification on the relevant and higher qualification of diploma और सुपरवाइजरी पोजीशन। यहाँ पर सुपरवाइजरी की पोजीशन के लिए जो क्वालिफिकेशन है उसके बारे में, पर्टिकुलर पोजीशन के बारे में आपका जो डिप्लोमा वाली फील्ड या इंजीनियरिंग वाली जो फील्ड है उसके बारे में यहाँ पर मेंशनड है। इसके बाद आगे आते हैं the training period and scale of pay for the position are given at table. यहाँ पर आपका जो सैलरी स्ट्रक्चर और जो ट्रेनिंग पीरियड होने वाला है वो यहाँ पर दिया गया है। पर्टिकुलर पोस्ट के लिए आप देख सकते हो, आपको जो भी पोस्ट के लिए फॉर्म भरना है उस पोस्ट के बारे में आपका सैलरी स्ट्रक्चर और ट्रेनिंग पीरियड वगैरह आप देख सकते हो। फिर नीचे देखेंगे यहाँ पर रिजर्वेशन के बारे में दिया गया है, पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए आपका रिजर्वेशन क्या होने वाला है। फिर आगे यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एज लिमिट है। यहाँ पर जो एज लिमिट है, the candidates must have attend the minimum age of 18 years, और जो मैक्सिमम एज है अपर एज लिमिट जो है वो 30 ईयर्स की है, ठीक है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, minimum age 18 years, maximum age upper age limit 30 years. और जो एज रिलैक्सेशन होने वाला है वो यहाँ पर मेंशन है इस टेबल में। ओपन या फिर जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए कोई भी रिलैक्सेशन नहीं है। और एस सी एस टी के लिए 5 इयर्स का, ओबीसी के लिए 3 इयर्स का, और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए 10, 13 और 15 साल का इस तरह का रिलैक्सेशन आपको मिलेगा। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फ़ी, एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर दी गई है। इसके बाद हम देखेंगे सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। आपका जो एग्ज़ाम होगा वो रिटन टेस्ट के फॉर्म में होगा, ठीक है। और इसी के साथ साथ आपका एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन रहेगा, जो क्वेश्चन पेपर होगा वो एमसीक्यू टाइप का होगा और आपका हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा, नाइन्टी मिनट्स का ड्यूरेशन होगा और सेवेंटी मार्क्स आपका टेक्नीशियन टेक्निकल सेक्शन का होगा और थर्टी मार्क्स जो है वो जनरल सेक्शन का होगा, ठीक है। और इसके बाद फिर आगे देखेंगे हम, यहाँ पर आपका कट ऑफ मार्क्स दिया गया है, मिनिमम कट ऑफ मार्क्स क्या होने चाहिए। ओपन और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए कट ऑफ मार्क्स हैं फिफ्टी और जो रिजर्व्ड कैंडिडेट्स हैं जैसे कि S C S T, ex serviceman, O B C, P W B D, इनके लिए चालीस मार्क ये कट ऑफ रहेगा, ठीक है। इस तरह से आप आगे की नोटिस पढ़ सकते हो अगर पढ़ना है तो। तो ये थी सुपरवाइजरी की नोटिस। यहाँ पर हाउ टू अप्लाई ये वाला सेक्शन है, यहाँ पर आप डिटेल में पढ़कर ये देख सकते हो कि अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पर डिटेल में हर एक चीज़ बताई गई है कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, ठीक है। पहला है रजिस्ट्रेशन, फ़ी पेमेंट, फ़ी पेमेंट के बाद आपका होने वाला है अप्लाई, अप्लाई करना होगा। उसके बाद सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन आएगा। इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर कुछ स्पेशल नोट दी गई है। तो ये वाली जो पीडीएफ थी ये नोटिस थी आपकी सुपरवाइजरी और टेक्नीशियन के पोस्ट के लिए, ठीक है। अब हम अगली नोटिस पर जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये है दूसरी नोट जो कि एनसीएल की तरफ से ही जारी की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो नॉर्थन फील्ड कोलफील्ड्स लिमिटेड एक मिनी रत्न कंपनी है, उसके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया गया है। और इस वाली नोटिस में आपके जो भी वैकेंसी हैं उसमें अप्लाई करने के लिए आपको एक क्राइटेरिया बहुत ज़रूरी है कि आप एमपी या फिर यूपी से ही आईटीआई करे हुए रहने चाहिए, ठीक है। आप मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश के पास आउट अगर हो तो ही इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। पिछली वाली नोट में सब लोग फिल कर सकते हैं ऑल इंडिया से, यहाँ पर सिर्फ एमपी और यूपी वाले ही फिल कर सकते हैं। यहाँ पर उसी तरह से रजिस्ट्रेशन नंबर, फील्ड का नाम, कैटे जो वैकेंसी है वो रिजर्वेशन कोटा में जो है पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए जो है कैटे जो वैकेंसी है वो दिया गया है। इस तरह से यहाँ पर टोटल वैकेंसी भी मेंशनड है। ये वाली वैकेंसी पीडब्ल्यूडी वालों के लिए है और ये टोटल वाला हंड्रेड जो है ये टोटल वैकेंसी है पर्टिकुलर फील्ड की। आगे देखेंगे फिटर के लिए ये जो एब्रीवेशन यहाँ पर मेंशन है ना, ये वाले minimum physical requirement for job, इस एब्रीवेशन का जो लॉन्ग फॉर्म है वो आगे दिया गया है टेबल के नीचे, हम वहाँ पर देखेंगे, ठीक है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं एब्रीवेशन जो इस्तेमाल किए गए हैं उनके बारे में यहाँ पर है। S for sitting, S T for standing, W for walking, इस तरह के फिजिकल जो एब्रीवेशन है वो यहाँ पर मेंशन है। और यहाँ यहाँ की जो जॉब क्वालिफिकेशन जो जो वैकेंसी है उसके लिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो भी होने वाला है वो यहाँ पर है। वेल्डर के लिए एट्थ एंड आईटीआई पास होनी चाहिए, वो भी सिर्फ और सिर्फ एमपी या फिर यूपी के इंस्टीट्यूट से। और इलेक्ट्रिशियन के लिए भी वही क्राइटेरिया, टेंथ और आईटीआई, फिटर के लिए टेंथ और आईटीआई, इस तरह से सारे क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशन है। पीडब्ल्यूबीडी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो रिजर्वेशन होने वाला है वो यहाँ पर है। इसके बाद अगर देखें यहाँ पर एज एज की जो लिमिट है वो यहाँ पर मेंशन है। मिनिमम सिक्सटीन ईयर्स की एज लिमिट होगी, मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर्स की होनी चाहिए। और जो आपकी कैटेगरी वाइज आपको एज रिलैक्सेशन मिल सकता है। और यहाँ पर प्रोसीजर बताया गया है कि कैसे अप्लाई कर सकते हो, डिटेल में आप इसको पढ़ के अप्लाई कर सकते हो। पहले स्टेज है, आपको इस वाली वेबसाइट पर विजिट करना होगा। सेकंड स्टेज है, आपको यहाँ पर मेंशन है किस तरह से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ये आप यहाँ पर डिटेल में पढ़ सकते हो। ठीक है, तो ये थी एक वीडियो जो कि एनसीएल की रिक्रूटमेंट पर बनाई गई थी। तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी हैं, तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपना इस वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है, ताकि आपको हर एक गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकती है। Thank you, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में।